हे गाइस, आज हम स्टार्ट करेंगे the secret of us episode six के Spoiler के साथ। जब एंगफा ने फालाडा की सारी गलतफहमियों को ख़त्म कर दिया, तब फालाडा अर्न से माफ़ी मांगने जाती है। उसे बहुत ही गिल्ट फील होता है अपने बर्ताव के लिए जो उसने अर्न के साथ किया था। फालाडा अर्न के घर पहुंचती है और वहां अर्न टेबल पर रखे ड्रीम हाउस पजल को अभी भी सॉल्व करने में लगी होती है। फालाडा उसके पास जाती है और उससे माफ़ी मांगते हुए कहती है कि उसने ये सब जानबूझकर नहीं किया, बल्कि बहुत सारी गलतफहमियों के कारण उसका वो रूप सामने आया और अब वो सच समझ चुकी है। लेकिन अर्न अभी भी उसकी तरफ नहीं देख रही थी। फा ने फिर धीरे धीरे हिम्मत की और अर्न के करीब जाकर बैठ गई और उसे हग किया। फालाडा ने अपना हाथ अर्न के हाथ पर रखा और उससे माफ़ी मांगी, पर अर्न उसके जवाब में कुछ ना कहकर बस चुप बैठी रही। फिर फा ने अर्न को किस किया, पर अर्न ने कुछ रिस्पॉन्स नहीं दिया। ये शायद फालाडा के उस गुस्से का जवाब था जो अर्न उसे अपनी चुप्पी से दे रही थी। फालाडा ने अर्न को फिर से ज़ोर से खींचा और उसे पैशनेट किस किया एंड then वो दोनों साथ में रोने लग गए। फिर थोड़ी देर बाद फा ने अर्न को चुप कराते हुए कहा कि बस अब रोना बंद करो, अगर ऐसे ही चलता रहा तो हम दोनों बस रोते ही रहेंगे। वो अर्न से अपने दिल की सारी बातें बोल देती है कि वो अर्न से कितना ज़्यादा प्यार करती थी और अब भी कितना ज़्यादा प्यार करती है, और उन्हें ये भी एहसास होता है कि उन दोनों का प्यार एक दूसरे के लिए कितना ज़्यादा गहरा है। फालाडा अर्न को कहती है कि वो फिर से वैसे ही जीना चाहती है अर्न के साथ जैसे वो पहले थे, और वो अर्न की लाइफ खुशियों से भरना चाहती है। और फिर वो दोनों अपने प्यार का इजहार करते हैं और दोनों प्यार भरे लम्हे साथ में गुजारते हैं। अगली सुबह फा अपने पिता और माँ के साथ ब्रेकफास्ट टेबल पर बैठी होती है। तब वो अपने पिता से कहती है कि जिस हॉस्पिटल एड शूट के लिए उसने प्रेजेंटर बदलने के लिए कहा था, अब वो उस एड शूट को करने के लिए रेडी है उसी प्रेजेंटर के साथ। ये बात सुनकर फालाडा की माँ को थोड़ी हैरानी हुई कि फा ने अपना फैसला ऐसे कैसे बदल दिया। पर जब वहाँ से चली जाती है और उसकी माँ के एक्सप्रेशंस थोड़े चिंता वाले होते हैं जो फा के पिता की नज़रों से नहीं छुपते, तो वो अपनी पत्नी से पूछ ही लेते हैं कि तुम्हें क्या हुआ है, इतनी टेंस क्यों लग रही हो? तो वो कहती है कि मुझे फा का बिहेवियर कुछ अलग लग रहा है और उसने ये भी कहा कि मुझे चिंता है फा की शादी के बारे में, इसलिए वो चाहती है कि डॉक्टर विष्णु से फा की शादी की बात जल्दी हो और वो उसके साथ सेटल हो जाए। तब उसके हस्बैंड उसे कहते हैं कि हम अपनी बेटी को ऐसे फोर्स नहीं कर सकते, उस पर किसी भी तरह का कोई दबाव मत डालो। पर फा की माँ कहती है कि वो मेरी बेटी है और मेरा पूरा हक है उसके लिए क्या सही है या क्या नहीं इसके बारे में डिसीज़न लेने का। फिर उसके हस्बैंड कहते हैं कि दिल के मामलों में हम किसी पर भी दबाव नहीं डाल सकते, सबके अपने डिसीज़न होते हैं।
अगर फा की माँ को पहले से पता होता कि अर्न वही लड़की है जिसके साथ फा अब्रॉड में रिलेशनशिप में थी, तो वो कभी भी ये हॉस्पिटल ऐड के लिए परमिशन नहीं देती। पर अर्न ने एक्ट्रेस बनने के बाद अपना स्क्रीन नेम सनीथाडा रख दिया था, इसलिए फा की माँ को कुछ पता नहीं चला। डॉक्टर टैन एंड बो जब अर्न और फा से मिलते हैं तो उन्हें पता चल जाता है कि वो दोनों फिर से साथ हो गए हैं। उन दोनों को अपने दोस्त के लिए थोड़ी चिंता होती है और हैरानी भी, क्योंकि फा ने साफ कहा था कि वो अर्न के पास फिर से वापस नहीं जाएगी। पर फा उन्हें बताती है कि वो और अर्न ने अपनी सारी गलतफहमी दूर कर ली है और अब वो दोनों हमेशा के लिए साथ हो चुके हैं। आज के दिन हॉस्पिटल में शूट था, जिसके लिए फा एंड अर्न बहुत अच्छे से रेडी होकर शूट कर रहे थे। अर्न एंड फा जब ड्रेसिंग रूम में अपने कपड़े चेंज करने के लिए आते हैं तो उन्हें थोड़ा प्राइवेट टाइम मिलता है और वो दोनों एक दूसरे के साथ कोजी होने लग जाते हैं। फा ने अर्न के चीक्स को किस किया और दोनों बहुत खुश थे अपने साथ को पाकर। फिर दोनों एक पैशनेट किस करते हैं और एक दूसरे को खुशी में टीज भी कर रहे थे, ये कहते हुए कि तुम्हें डर नहीं लगता डॉक्टर मुझे ऐसे किस करते हुए, अगर हमें किसी ने देख लिया तो? और अर्न का ये कहना सच में बदल जाता है जब फा की माँ दरवाजे के बाहर खड़ी उन्हें किस करते हुए देख लेती है। वो हॉस्पिटल ये देखने के लिए आई हुई थी कि आखिर फा ने शूटिंग करने का फैसला क्यों लिया, वो भी उसी प्रेजेंटर के साथ। उसे थोड़ा शक हुआ था और उसका शक यकीन में बदल जाता है जब वो उन दोनों को किस करते हुए देख लेती है। और दूसरी तरफ फा अर्न से कह रही होती है उसे किस करते हुए कि मुझे तो हमेशा से मन करता था तुम्हारे साथ ऐसे करने का। पर फा कहती है कि मुझे लगता था कि तुम एम्बेरस ना फील करो। तो अर्न उसे चिढ़ाते हुए कहती है, मेरे एम्बेरस होने का डर था या तुम्हारे अंदर हिम्मत नहीं थी? वो दोनों हंसते हैं और फिर फा अर्न के चीक्स पर लगातार किसेस करती रहती है और ये सब फा की माँ देख रही होती है और गुस्से से आग बबूला हो जाती है। अर्न और फा जब ड्रेसिंग रूम से बाहर आते हैं तो फा अपनी माँ को वहाँ खड़ा देखकर हैरान हो जाती है और उससे पूछती है कि आप ऐसे बाहर क्यों खड़े हैं? लेकिन फा की माँ अर्न से पर्सनली बात करना चाहती है। वो अर्न से कहती है कि तुमने मुझसे वादा किया था अपनी माँ के इलाज के बदले में तुम मेरी बेटी को छोड़ दोगी और तुमने धोखा दिया और अपना वादा तोड़ दिया। अर्न ने कहा कि वो फालाडा से बहुत ज़्यादा प्यार करती है और किसी भी कीमत पर अब उसे छोड़ नहीं सकती और कोई भी उसे फा के साथ ज़िंदगी बिताने से रोक नहीं सकता। जब फा की माँ ने अर्न की ये बातें सुनी तो वो गुस्से से भड़क गई और अर्न को कहती है कि तुम कोशिश कर लो, देखते हैं क्या होता है। फालाडा और तुम कभी साथ नहीं हो सकते। और इस हीटेड आर्ग्यूमेंट के बाद फा की माँ वहाँ से चली जाती है और अर्न दुखी होकर वहीं खड़ी रहती है। तभी सूजी वहाँ आती है और अर्न को संभालती है, क्योंकि उसे अब पता चल चुका था कि अर्न की फा को छोड़ने की असली वजह क्या थी।
वो अर्न को भरोसा दिलाती है कि वो उन दोनों के साथ है और उनके प्यार को बचाने के लिए उनकी पूरी तरह से मदद करेगी। और ये सारी बातें फा को भी पता चल जाती है कि उसके ब्रेकअप की असली वजह अर्न का किसी और को प्यार करना नहीं, बल्कि उसकी माँ के द्वारा बनाई गई एक चाल थी। और इस Spoiler के लिए बस इतना ही गाइस। आप लोगों को ये चैप्टर कैसा लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए एंड इस तरह के और कंटेंट के लिए please subscribe to my channel. Thank you.